हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rameshkumar Yadav. हम देख रहे हैं HTML tutorial. HTML tutorial की इस सीरीज में आज हम देखने वाले हैं audio tag के बारे में। साल पहले हम सॉन्ग्स जब हमें डाउनलोड करने होते थे तो हम एक बहुत फेमस वेबसाइट थी सॉन्ग्स पीके करके, सॉन्ग्स डॉट पीके करके एक वेबसाइट थी जिसके ऊपर हम बहुत सारे गाने, ऑडियो सॉन्ग्स वगैरह वहाँ पे होते थे जिसे हम डाउनलोड करते थे। कभी आपने सोचा है कि वो सॉन्ग्स उस साइट पे कैसे डिस्प्ले होते थे? उस सॉन्ग्स को उस साइट पे डिस्प्ले कराने के लिए हम audio tag का यूज़ करते थे। हम यानी वो लोग audio tag का यूज़ करते थे वेबसाइट वाले, सॉन्ग्स डॉट पीके वेबसाइट वाले। उस टेक का, audio tag का यूज़ करके उनकी वेबसाइट के अंदर फोल्डर्स वगैरह बना के वहाँ पर वो अपनी सॉन्ग्स डिस्प्ले कराते। जो आ, कोई भी नई मूवी रिलीज होती थी तो उसके सारे सॉन्ग्स हमें उस वेबसाइट में मिल जाते। या तो और भी कई सारी ऐसी बहुत सारी वेबसाइटें थी जिसके ऊपर से हम सॉन्ग्स डाउनलोड करते थे। आज के ज़माने में तो बहुत कम लोग सॉन्ग्स डाउनलोड करते हैं क्योंकि आज बहुत सारे ऐसे ऐप आ गए हैं जिसके ऊपर हम विंक म्यूजिक हो गया, गाना डॉट कॉम हो गया, वहाँ सीधे जाते हैं और सॉन्ग सुन लेते हैं। क्योंकि आज के ज़माने में डेटा बहुत फ्री पड़ा हुआ है हमारे पास में। जब से जियो आ, आ गया है तब से हम लोग सॉन्ग्स डाउनलोड करके अपने मोबाइल फाइल के अंदर रखते नहीं है, हम डायरेक्ट ही ऑनलाइन गाने सुन लेते हैं। तो अब बात आती है audio tag की। audio tag हम अपने वेब पेज के ऊपर अगर हमें कोई ऑडियो हमारा लगाना है, समझ लीजिए कोई आपका वॉइस रिकॉर्डिंग होगा, आप उस वॉइस रिकॉर्डिंग को आपके वेब पेज के ऊपर लगाना चाहते हो तो कैसे लगाओगे? audio tag की मदद से लगाओगे। अगर आपका कोई सॉन्ग होगा, आपने कोई सॉन्ग्स बनाया है और उस सॉन्ग्स को आप अपनी वेबसाइट के ऊपर डिस्प्ले कराना चाहते हो, लगाना चाहते हो तो audio tag की मदद से लगाओ। तो audio tag के अंदर भी कई सारे एट्रीब्यूट्स है, जैसे इमेज टैग के अंदर कई सारे एट्रीब्यूट थे, वैसे ही audio tag के अंदर भी कई सारे एट्रीब्यूट है। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कंट्रोल्स, फिर ऑटो प्ले, म्यूटेड, लूप, उसके बाद में प्रीलोड करके एक एट्रीब्यूट होता है, उसके अंदर तीन ये और एक एट्रीब्यूट है, ऑटो, नन और मेटा डेटा। तो ये सारे उसके एट्रीब्यूट हैं। और भी कई सारे एट्रीब्यूट है, लेकिन ये मेन मेन एट्रीब्यूट है और हम आज आज की इस वीडियो में हम यही एट्रीब्यूट लगाकर इमेज अपना audio tag शो करा के दिखाऊंगा मैं आपको। ऐसे ही और भी कई सारे एट्रीब्यूट है, लेकिन हम आज के इस वीडियो में इतने एट्रीब्यूट लगाकर अपनी ऑडियो को डिस्प्ले करा के देखेंगे, या तो सॉन्ग्स कोई जो हमने डाउनलोड करके रखा होगा उसे हम अपने डिस्प्ले वेब पेज के ऊपर डिस्प्ले करवाएंगे। तो मैंने ऑडियो फाइल, ऑडियो जो है वो डाउनलोड करके रखा हुआ है ऑलरेडी। मैं चाहे तो आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे ऑडियो मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो ये मेरा डेस्कटॉप के ऊपर HTML नाम का एक फोल्डर है। इस फोल्डर के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे ये मैंने दो साउंड, दो सॉन्ग्स डाउनलोड करके रखा हुआ है ऑडियो। तो इसे ही मैं आपको अपने वेब पेज के ऊपर डिस्प्ले करा के दिखाऊंगा। सबसे पहले तो हम अब आ जाते हैं अपने वी एस कोड के ऊपर। वी एस कोड ओपन कर लेता हूँ मैं। यहाँ पर वी एस कोड ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं एक नई फाइल बना लूँगा जिसको मैं नाम दे देता हूँ ऑडियो।
Audio dot H T M L नाम से हम ये फाइल को सेव कर लेंगे। ये मैंने फाइल सेव कर ली और इसे एक्सक्लेमेटरी मार्क देके ये मेरा टेम्पलेट कोड आ चुका है। अब इसके अंदर मैं टाइटल के अंदर audio tag नाम दे देता हूँ इसे मैं। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने audio tag इसे नाम दे दिया है। आप जो चाहे वो नाम दे सकते हैं, आपके ऊपर है वो। यहाँ पे मैंने इसे audio tag नाम दिया है। अब बॉडी के अंदर हम सबसे पहले तो audio tag का सिंटेक्स जान लेते हैं कि इसका सिंटेक्स क्या है। audio tag का सिंटेक्स है हमारा, इस तरह से हम audio tag लगाते हैं और इसे हम क्लोज भी करते हैं। इमेज टैग जो हमने पिछले वीडियो में सीखा था उसे हम क्लोज नहीं करते थे, वो एक एम्प्टी टैग था, लेकिन audio tag जो है उसे ओपन भी करना है और उसे क्लोज भी करना है। अब audio tag के अंदर हम और एक टैग लगाएंगे जिसका नाम है सोर्स। अब ये सोर्स टैग जो है इसे हमें क्लोज नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि ये एक एम्प्टी टैग है, सोर्स को क्लोज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे, आपने अगर देखा होगा मेरा पिछला वीडियो अगर देखा है आपने इमेज टैग का, तो इमेज टैग के अंदर हमने इमेज नाम का जो टैग हमने लिया उसके अंदर इमेज के इमेज टैग के अंदर ही मैंने एस आर सी एट्रीब्यूट का यूज करके इमेज का पाथ देके वेब पेज के ऊपर उसे डिस्प्ले करवा दिया था। लेकिन audio tag के अंदर ऐसा नहीं है। audio tag के अंदर audio tag के अंदर ही आप S R C attribute use करके ऑडियो का जो पाथ होगा उसे देके सीधा आप उसे डिस्प्ले नहीं करा सकते हैं वेब पेज के ऊपर। audio tag सिर्फ एक फॉर्मेट है जिससे वो एक फॉर्मेट प्रदान करता है अपने वेब पेज को कि यहाँ इसके अंदर एक ऑडियो फाइल ऑडियो फाइल आएगी। डिस्प्ले कराने के लिए वेब पेज के ऊपर सोर्स नाम का ये एक टैग यूज करना होगा। उसके अंदर हम S R C attribute use करते हैं। अब एस आर सी एट्रीब्यूट मैंने ये यहाँ पे आप देख सकते हो यूज़ किया है। S R S R C attribute के अंदर अब मैं यहाँ पे आ, मेरा जो पाथ है ऑडियो का वो पाथ दे दूंगा। तो मैंने सेम फाइल के फोल्डर के अंदर ही रखा हुआ है। अब मैंने जहाँ पे audio tag फाइल को सेव किया है वहीं पे मैं ऑडियो भी मैंने डाउनलोड करके रखे हुए हैं। तो मैं सीधा यहाँ पे एस आर सी के अंदर उस टैग का सॉरी उस ऑडियो का नाम दे दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरफेस नाम से मैंने interface dash one two four double four six four dot M P three नाम से मैंने ये डाउनलोड किया हुआ है। तो इसे मैं अब यहाँ पे जैसे ही इंटरफेस लग, नाम देता हूँ तो यहाँ पे मुझे सजेशन आ चुका है, तो ये मैंने यहाँ पे उसे एंटर करके ले लिया है। उसके बाद में एसआरसी के बाद में एक एट्रीब्यूट है टाइप नाम का। एसआरसी के साथ टाइप नाम का एट्रीब्यूट लगाना जरूरी है। उसके अंदर हम क्या बताते हैं, उसके अंदर हम बताएंगे कि ये कौन सा टाइप है। तो इसके अंदर हम क्या बताएंगे कि ये एक ऑडियो फाइल है। तो टाइप के अंदर हम बताएंगे कि ये ऑडियो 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 फाइल है। तो इसके अंदर हम audio slash forward slash M P three ऐसा नाम दे देंगे, यानी कि ये समझ जाएगा कि ये एक ऑडियो फाइल है। टाइप देना जरूरी है, टाइप दे दीजिएगा अगर। और अब इसे मैं सेव करके आपको रन करके दिखा देता हूँ। गो लाइव जाते हैं, गो लाइव जाके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमें कुछ शो नहीं हो रहा है। क्यों शो नहीं हो रहा है? तो इसका एक कारण ये भी है कि हमने इसे अभी तक कंट्रोल्स नहीं दिया है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कंट्रोल्स नाम का एट्रीब्यूट। जब हम ऑडियो के अंदर कंट्रोल्स देंगे, कंट्रोल्स क्या है, यानी कि एक समझ लीजिए पासवर्ड है ऑडियो का, audio tag का। जब तक आप audio tag को कंट्रोल्स नाम का पासवर्ड नहीं बताओगे तब तक वो कोई भी पाथ नहीं लेगा। पाथ तो ले लेगा, इसने अभी पाथ लिया, उसके वेब पेज के ऊपर उसने लोड भी कर दिया, लेकिन शो नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि उसे कंट्रोल नाम का एट्रीब्यूट मिला ही नहीं, हमने उसे कंट्रोल दिया ही नहीं। audio tag को हमने कंट्रोल कहाँ दिया? हमने तो सिर्फ उसे पाथ दिया है। जो हमने पाथ देने की वजह से वो शो नहीं कर रहा है, यानी वेब पेज के ऊपर वो आ ही नहीं रहा है, चल नहीं रहा है। तब जैसे ही मैंने कंट्रोल दिया है, मैं सेव कर लेता हूँ और आपको लाइव ले जाके दिखा देता हूँ कि ये फाइल अब रन होगी या नहीं होगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये आ चुका है। देख सकते हैं हमारी फाइल रन हो चुकी है। जैसे ही मैं ये audio tag का पूरा फॉर्मेट आ चुका है। आप देखिए यहाँ पे प्ले का बटन है, उसके बाद में ड्यूरेशन वगैरह है, यहाँ पे ये साउंड बटन है। तो अब मैं इसे रन कर प्ले करके देखता हूँ। जैसे ही मैं प्ले करता हूँ आप देख सकते हो ये प्ले हो रहा है। दो ही सेकंड का साउंड था, तो मैं चाहता हूँ थोड़ा बड़ा, तो इससे मैं यहाँ पे दूसरा मेरा जो फाइल है वो मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे साउंड नाम का जो मैंने एक डाउनलोड करके रखा हुआ है, मैंने यहाँ पे उसे इंपोर्ट कर दिया है सोर्स के अंदर, और इसे हम लगा के अब देख लेते हैं रन करके। थोड़ी देर तक बजना चाहिए, आपको भी जैसे कि समझ में आए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है। अब मैंने प्ले बटन पे किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्ले हो चुका है, हमारा साउंड आ चुका है, ऑडियो हमारा लग चुका है हमारे वेब पेज के ऊपर। इसे चाहे तो आप आवाज़ को म्यूट कर सकते हैं वॉइस के इस आइकॉन से, या तो इसका वॉल्यूम कम कर सकते हो आप। जैसे कि यहाँ पे आप सारे कंट्रोल्स आपको यानी मिल जाएंगे। यहाँ पर वॉल्यूम को मैंने यहाँ कम कर दिया है, आप देख सकते हो। अगर मुझे वॉल्यूम कम करना है तो कम, अगर म्यूट करना है तो यहाँ से मैं सीधे म्यूट भी कर सकता हूँ, और आवाज़ को बीच में बंद करना है तो मुझे यहाँ से मैं इसे बंद भी कर सकता हूँ। यानी कंट्रोल्स जो हमने दिया audio tag के अंदर, उस audio tag के अंदर कंट्रोल्स देने से ही ये डिस्प्ले हो रहा है और सारे कंट्रोल्स हमें दे रहा है। कौन से कंट्रोल दे रहा है? पोस्ट करने का, वॉल्यूम का, ये हमें कंट्रोल्स बटन हमने जो एट्रीब्यूट यूज किया उसके वजह से मिल रहा है हमें। कंट्रोल एट्रीब्यूट के बाद आता है एक एट्रीब्यूट है म्यूटेड। अब मैं म्यूटेड एट्रीब्यूट लगा लगा देता हूँ यहाँ पे। म्यूटेड का क्या यूज है, तो म्यूटेड एट्रीब्यूट लगाने से हमारा जो फाइल जो आएगा, जो वेब पेज के ऊपर जो हमें रिजल्ट मिलेगा वो ऑडियो हमारा म्यूटेड होगा। आप देख सकते हो, मैं आपको लाइव ले जाके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे ये म्यूटेड दिख रहा है हमें। पहले जो हमारा रिजल्ट मिला था जब म्यूटेड का हमने यूज़ नहीं किया था एट्रीब्यूट का, तो वो ऐसा। अब जब हम म्यूटेड लगाते हैं तो वो ऐसा आएगा। अगर हम अभी वीडियो को प्ले भी करेंगे तो ये आवाज़ नहीं आएगा, ये म्यूटेड है क्योंकि हमने म्यूटेड एट्रीब्यूट का यूज़ किया है। अगर हमें अब इसका साउंड सुनना है, आवाज़ सुनना है, तो इसे हमें यहाँ से डिसेबल करना पड़ेगा। जैसे ही मैंने म्यूट बटन वॉइस बटन पे क्लिक किया तो ये अनम्यूट हो चुका है, अब ये आवाज़ आ रही है आ रही है। म्यूटेड एट्रीब्यूट के बाद में आता है हमारा लूप एट्रीब्यूट मैंने लूप एट्रीब्यूट यहाँ पे लगा दिया है। लूप एट्रीब्यूट का यूज़ क्या है? लूप एट्रीब्यूट से हम ऑडियो को बार बार चला सकते हैं। लूप यानी क्या होता है? बार बार चलना। एक लूप हो गया, एक बार ऑडियो चला, फिर से दू, दूसरी बार चला, फिर से तीसरी बार चला, फिर से चौथी बार चला। ऐसा अगर हमें अपने ऑडियो को रखना है तो इसके लिए हमें लूप एट्रीब्यूट का यूज़ करना पड़ता है। मैं आपको लाइव ले जाके दिखा देता हूँ। ये हमारा पेज लोड हो चुका है। यहाँ पे मैं इसे पहले तो म्यूट म्यूटेड कर देता हूँ। ये हमारा वीडियो म्यूटेड है क्योंकि हमने म्यूटेड टैग लगा के रखा हुआ है वहाँ पे। इसे मैं अनम्यूट कर देता हूँ और अब रन करता हूँ। तो ये हमारा साउंड आ रहा है, देख देख सकते हो आप। इसे मैं थोड़ा भगा देता हूँ, फास्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो 10 सेकंड होने के बाद में तुरंत ये लूप में चल रहा है। लूप एट्रीब्यूट का यूज यही दिखाता है हमें कि लूप में चलता रहेगा। अब ये बंद नहीं होगा हमारा ऑडियो, खत्म होने के बाद फिर से स्टार्टिंग से चालू हो जाएगा। कंट्रोल म्यूटेड लूप एट्रीब्यूट के बाद में आता है हमारा एक ऑटो प्ले नाम का एट्रीब्यूट आता है। ऑटो प्ले से क्या होता है, ऑटो प्ले एट्रीब्यूट जब आप लगाओगे आपका वीडियो जो है वो चल आ, लोड होते से ही चलने लगेगा। मेरे लैपटॉप के अंदर ये फंक्शन वर्क नहीं कर रहा है, आपके लैपटॉप के अंदर शायद से ये वर्क करे। मैं आपको चाहे तो फिर से लगा के दिखा देता हूँ। फिर भी ये मैंने ऑटो प्ले नाम का एट्रीब्यूट यूज़ किया। लाइव जाते हैं हम, लाइव जाते ही अगर आपका ये फंक्शन वर्क कर रहा होगा आपके लैपटॉप के अंदर तो सीधे जैसे ही आपका विंडो ओपन होगा ये वीडियो ऑटोमेटिक चलने लगेगा। यहाँ पे ये चल नहीं रहा है। अब हमें यहाँ पे ऐसा प्ले बटन पे क्लिक करने पे ये चल रहा है, लेकिन ऑटो प्ले बटन का एट्रीब्यूट का यूज़ यही है कि आप अगर उसे लगाते हो तो आपका वीडियो जैसे ऑडियो जैसे ही लोड होगा वेब पेज के ऊपर तुरंत चलने लगेगा। ये ऐसा बंद नहीं आएगा, ऐसा आएगा, ऐसा चलने लगेगा, आपको प्ले करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऑटो प्ले एट्रीब्यूट के बाद में आता है हमारा प्री लोड। अब ये प्री लोड एट्रीब्यूट के अंदर सबसे पहले तो हम नन को यूज़ करके देख लेते हैं। नन का यूज़ क्या है। इसके अंदर तीन एट्रीब्यूट है, नन है, ऑटो है और मेटा डेटा है। तो नन को हम यूज़ करके पहले तो देख लेते हैं नन का क्या यूज़ है। ये मैं आपको लाइव ले जाके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो नन का क्या यूज़ है। तो नन हमें कुछ भी यहाँ पे अपने पेज के ऊपर डिस्प्ले नहीं करवा रहा है, यानी कोई डेटा वो दे नहीं रहा है। स्टार्टिंग जैसे कि आपने देखा था स्टार्टिंग में प्ले बटन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे ये हमें डेटा मिल रहा है, यानी कि डेटा हमारा तब लोड हो रहा है। नन का मीनिंग पहले से लोड नहीं होगा, बाद में लोड होगा। उसके बाद आता है नन के बाद में हमारा आता है ऑटो। ऑटो यानी कि वही स, ये डेटा को लोड करके हमें दे देगा। ऑटो ऑटो का ये मीनिंग होता है। आप मैं लाइव ले जाके आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डेटा ऑलरेडी लोड हो चुका है और ये प्ले करता हूँ तो प्ले हो जाएगा। उसके बाद में आता है हमारा ऑटो एट्रीब्यूट के बाद में आता है meta data. Meta data meta data का क्या यूज़ है? मेटा डेटा यानी कि Data about data, meta data क्या यूज़ करता है, तो ये ऑटोमेटिक हमें जब हमारी फाइल लोड होती है, जब हम यहाँ से लाइव जाते हैं, जब लोड होती है तो ये ऑटोमेटिक लोड हो जाती है उसी टाइम पे, फाइल उसी टाइम पे लोड हो जाती है। ये क्या करता है प्रीलोड के अंदर, प्रीलोड मेटा डेटा क्या करता है, तो हमारी जो फाइल होगी अगर बहुत बड़ी है, अभी तो मैंने 10 सेकेंड की फाइल लगाई हुई है ऑडियो की, अगर आपकी फाइल 10 मिनट की है, 5 मिनट की है, तो ये बड़ी साइज़ की फाइल हो गई। तो ये मेटा डेटा का यूज़ करके हम इस बड़ी फाइल को तुरंत ही लोड करवा सकते हैं अपने वेब पेज के ऊपर। यहाँ देख सकते हो ये हमारा डेटा ऑलरेडी लेट लोड हो चुका है, हमारी फाइल जो है वो ऑलरेडी लोड हो चुकी है। और जब ये 10 सेकंड की फाइल है, इसके लिए ये काम जल्दी हो रहा है। जब फाइल बड़ी होती है, 10 मिनट की, 5 मिनट की अगर आपकी फाइल है, अगर आपने मेटा डेटा नहीं लगाया हुआ है तो उसे लोड होने में और आपको यहाँ पे डिस्प्ले कराने में थोड़ा टाइम लगेगा। और जब हमने मेटा डेटा लगाया हुआ होता है तो जब ये प्रोसेस करता है उसी टाइम पे ये लोड होके हमें तुरंत दिखाई दे, देता है। तो ये मेटा डेटा का यूज़। तो मैंने यहाँ पे आपको सारे एट्रीब्यूट लगा के दिखा दिए हैं audio tag के। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम देखेंगे वीडियो टैग के बारे में। Thank you.